स्वस्थ मानव संपदा देश और समाज दोनों को सम्रिद्ध शाली बनाती है पर अफसोस कि आजादी के साथ दशक बाद भी भारत की स्वास्थ सेवाएं प्रभावी नहीं हुपाईं 2014 में जम्मानिनिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने देश की बागडोर संभाली तब से अनीक योजनाएं जैसे आयुश्वान भारत और इस संचीवनी के माध्यम से भारत की स्वास्थिस सेवाओं में आमोल चूल परिवर्तन हुआ है एक ऐसे हिल्थ मोडल पर काम जारी है जो होलिस्टिक हो समावेशिक हो एक ऐसा मोडल जिसमें बीमारियों से बचाव पर बल हो यानि प्रिवेंटिव हेल्थ केर बीमारी की स्थिति में इलाज चुलब हो सस्ता हो और सब की पहुंच में हो इसी कड़ी में प्रधान मंत्री जी ने मोध्य बिंद मुक्त भारत अभियान का संकर्प लिया है जिसके अंतरगत स्वस्थ द्रिष्टी सम्रिद्र काशी के नाम से काशी वासियों को नेत्र विकारों से मुक्ति की सौगाद दी है अगर आप काशी के निवासी हैं और पचास वर्ष से अधिक आयू के हैं तो स्वस्थ द्रिष्टी सम्रिद्र काशी कारिकरम आपको द्रिष्टी का उपहार प्रधान करेगा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी की प्रेणा से शुरू किया गया ये कारिकरम ये सुनिश्चित करेगा कि काशी के 40 लाख लोगों में 50 से अधिक उम्र के सभी रहवासियों की आँखों की देखभाल हो सके काशी को मोतिया बिंद मुक्त करने के संकल्प की सिध्धी के लिए परम पूज्य शिरी रण छोड़ दास्ची महराश्ट्वारा संस्थापित शिरी सद्गुरु सिवा संग ट्रस्ट को चुना गया है जो नेत्रची किस्सा के क्षित्र में एक सुप्रसिध नाम है ये कार क्रम युद्धिस्तर पर चलाया जा रहा है जिला एनम आशा आंगनवाडी कारे करता और सौंसे ज्यादा नेत्र ज्योती पर रखने वाले प्रशिक्षक पूरे नगरक्षित्र और सभी आठ ग्रमीन विकास खंडों में घर घर जाकर निवासियों को मोतिय बिंद और दू क्रिनिंग कर रहे हैं मरीजों का विस्तरित प्योरा डिजिटली रिकॉर्ड किया जा रहा है और उन्हें आगे की जांच के लिए केम्पों में भेजा जा रहा है कि केम्प से उन्हें चित्रकोड स्थित सद्गुरू नेत्र चिकिस्साले ले जाया जाता है जहां नेत्र व जानते हैं हम इसे मोधी जी के बहुते हैं कि करिवों के बहुत सायता की है। जिन में 8843 को चश्मा वित्रण एवं 990 लोगों की शल्ड क्रिया कर उनकी खोई हुई द्रिष्टी वापस दी गई है। प्रधान मंत्री जी आपका ये संकल्प मूर्थ रूप ले रहा है। जब आज सामने हैं हम उस्सापूर्वक आपका धन्यवाद करने के साथ निरंतर आपके मार्गदर्शन की अपेक्षा करते हैं। करेंड़ कर दो देचे मार्थ रूपका ये रहा है।